लिख के काटा गया, फिर मिटाया गया, हाशिए पर हुआ है सितम किस कदर। नमस्कार, सलाम। न्यूज़ क्लिक के इस खास कार्यक्रम चुनाव चक्र में आपका स्वागत है। आज हम एक बार फिर बात करेंगे यूपी की, यूपी की राजनीति में दलितों की, दलितों के लिए रिजर्व सीटों की। दलितों के वोटों पर सभी की दावेदारी है, चाहे वो बज़ाहिर या बातिन दलित विरोधी ही क्यों ना हो। सबका दावा है, सबका वादा है कि हम दलितों के हैं और दलित हमारे। तो इन चुनाव में दलितों यानी अनुसूचित जाति जनजाति का क्या रोल रहने वाला है, आज इसी पर हमारी रहेगी खास बातचीत। तो शुरू करते हैं चुनाव चक्र। देश के साथ उत्तर प्रदेश की राजनीति में दलित एक महत्वपूर्ण जगह रखते हैं। दलित या दलितों के लिए रिजर्व सीट को माइनस करके न यूपी की राजनीति समझी जा सकती है, न सत्ता पाई जा सकती है। आइए देखते हैं यूपी में SC/ST के लिए रिजर्व सीटों की क्या स्थिति है। 403 सीटों वाली उत्तर प्रदेश विधानसभा में SC/ST यानी अनुसूचित जाति और जनजाति के लिए छियासी सीटें आरक्षित हैं। इनमें चौरासी सीटें एससी और दो सीटें एसटी के लिए आरक्षित हैं। एसटी की ये दो सीटें सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर पहली बार 2017 के चुनाव में ही आरक्षित की गईं। आइए देखते हैं इन सीटों की क्या स्थिति है। 2007 में विधानसभा में एससी के लिए नवासी सीटें रिजर्व थीं। उस साल के चुनाव में बहुजन समाज पार्टी यानी बसपा ने इकसठ रिजर्व सीटों पर जीत दर्ज की थी। समाजवादी पार्टी ने तेरह, बीजेपी ने सात, कांग्रेस ने पांच, आरएलडी ने एक, राष्ट्रीय स्वाभिमान पार्टी यानी आरएसपी ने एक और निर्दलीय ने एक सीट पर जीत दर्ज की थी। इस तरह बसपा ने उनसठ फीसदी रिजर्व सीटों पर जीत दर्ज की थी और पूर्ण बहुमत से सरकार बनाई थी। 2012 के चुनाव की बात करें तो उस समय विधानसभा में पिचासी सीटें रिजर्व थीं। उस समय में सपा ने इनमें से अट्ठावन, बसपा ने पंद्रह, कांग्रेस ने चार, बीजेपी ने तीन, आरएलडी ने तीन और निर्दलियों ने दो सीटों पर जीत दर्ज की थी। सपा ने इस तरह इन चुनाव में अड़सठ फीसदी रिजर्व सीटों पर जीत दर्ज की और अपने दम पर बहुमत हासिल कर सरकार बनाई। अब आते हैं 2017 पर। 2017 के चुनाव में विधानसभा में रिजर्व सीटों की संख्या हो गई छियासी। पहली बार दो सीटें एसटी के लिए आरक्षित की गई थी। दोनों सीटें सोनभद्र जिले में आती हैं। बीजेपी ने इन कुल छियासी सीटों में से 70 सीटों पर जीत दर्ज की। बीजेपी ने एससी वर्ग की उनसठ और एसटी वर्ग की एक सीट जीती थी। वहीं सपा ने सात, बसपा ने दो और एक सीट निर्दलीय ने जीती थी।
अपना दल ने तीन सीटें जीती, इनमें से दो एससी और एक एसटी वर्ग के लिए आरक्षित थी। सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी यानी एसबीएसपी ने तीन सीटों पर जीत दर्ज की थी। इन रिजर्व सीटों पर उस समय की सत्तारूढ़ पार्टी सपा ने पाए कुल उन्नीस दशमलव तीन पाँच फीसदी वोट और बसपा को मिले तेईस दशमलव आठ एक फीसदी वोट, जबकि बीजेपी को इन सीटों पर कुल उनतालीस दशमलव आठ दो फीसद वोट मिले। यह चुनाव बीजेपी ने अपना दल और एसबीएसपी के साथ गठबंधन में लड़ा था। इनमें अपना दल को एक दशमलव तीन पाँच फीसदी और एसबीएसपी को एक दशमलव आठ दो फीसदी वोट मिले, यानी कुल मिलाकर एनडीए को करीब तैतालीस फीसदी वोट मिले। जबकि सीटों के एतबार से बीजेपी के नेतृत्व वाली एनडीए ने अठासी फीसदी सीटों पर जीत दर्ज की। इन तीनों चुनाव के नतीजों को देखने से पता चलता है कि रिजर्व कैटेगरी की पैंसठ फीसदी से अधिक सीटें जीतने वाली पार्टी ही उत्तर प्रदेश में सरकार बनाती है। अब आप समझ सकते हैं कि इन सीटों की क्या महत्ता है। यह रिजर्व सीटें किसी को सत्ता दिला भी सकती हैं और सत्ता छीन भी सकती हैं। इसलिए हर राजनीतिक दल की निगाह इन सीटों पर रहती है, वह चाहे दलित हितैषी हो या दलित विरोधी, वह इनके लिए अलग से रणनीति बनाता ही है। NewsClick report. तो आपने नोट किया कि पिछले तीनों विधानसभा चुनाव में रिजर्व कैटेगरी की पैंसठ फीसदी से अधिक सीटें जीतने वाली पार्टी ही उत्तर प्रदेश में सरकार बनाती है। इस बार क्या सीन बन रहा है, इसी सब पर बात करने के लिए हमारे साथ लखनऊ से हैं विशेष मेहमान, दलित राजनीति के जानकार और लखनऊ यूनिवर्सिटी में एसोसिएट प्रोफेसर रविकांत चंदन जी। नमस्कार चंदन जी, NewsClick में आपका स्वागत है।
नमस्कार, धन्यवाद।
आप लंबे समय से यूपी की राजनीति, खासकर दलित राजनीति को भी देख समझ रहे हैं। पहले ओवरऑल यूपी के संदर्भ में दलित राजनीति इस बार कैसे करवट ले रही है, आप कैसे देखते हैं?
देखिए, पिछले तीन दशक में ये पहली बार है जब चुनावी राजनीति में दलित कोई एजेंडा नहीं। ये सबसे ज्यादा मुश्किल भरा है। तीन दशक में जो स्थितियाँ थीं कि उसमें बीएसपी और समाजवादी पार्टी दोनों राजनीति कर रहे थे, जिसमें बीएसपी को मुख्य रूप से दलितों के जनाधार वाली पार्टी माना जाता था। लेकिन जो हुआ पिछले तीन दशक में और आज के हालात ये हैं कि दलितों के वोट में भी बिखराव दिखाई पड़ रहा है और 2014 से लेकर के 2014, 17 और 19 को चुनाव में हम लोगों ने ये देखा कि जो नॉन जाटव दलित जातियाँ थीं वो भारतीय जनता पार्टी के शिफ्ट के साथ शिफ्ट हुई। और टोटल अगर आप देखें कि कितना वोट परसेंटेज है, साढ़े इक्कीस फीसदी दलितों की वोटिंग है SC/ST दोनों मिलाकर के, जिसमें ग्यारह फीसदी जाटव है और साढ़े दस फीसदी नॉन जाटव जातियाँ हैं। ग्यारह फीसदी जो नॉन जाटव है वो निश्चित तौर पर आज भी उसमें से थोड़ा बहुत मैं नहीं कह सकता, लेकिन अधिकांश वो आज भी बीएसपी के साथ इंटैक्ट है। लेकिन मायावती का जो शासन रहा है 2007 में हम लोग जानते हैं कि 2006 में मान्यवर कांशीराम जी की मृत्यु के बाद मायावती ने जो बहुजन से सर्वजन की राजनीति शुरू की और उस चुनाव में ब्राह्मणों को उन्होंने जोड़ने की कोशिश की उस सोशल इंजीनियरिंग के ज़रिए, जिसमें दो नारे बहुत प्रसिद्ध लगे थे उस समय कि ब्राह्मण शंख बजाएगा, हाथी बढ़ता जाएगा, हाथी नहीं गणेश है, ब्रह्मा विष्णु महेश है। और उस चुनाव में दो दो सौ छह सीटें बीएसपी को मिली थी, जिसमें जो SC/ST की सीटें थी उसमें इकसठ सीटें मायावती को प्राप्त हुई थी और पूर्ण बहुमत मिला था। और उस रिजीम में निश्चित तौर पर दलितों का सशक्तिकरण हुआ, उनका स्वाभिमान उन्हें प्राप्त हुआ, नीतियों में भी दलितों को लाभ हुआ। लेकिन उसी समय ये भी हुआ कि जाटव जाति हावी हो गई उस पूरे राजनीति पर। जो मलाईदार पद थे वो जाटवों के पास गए और जाटव सेंट्रिक पूरी राजनीति हो गई। और उसके कारण जो दलितों में अन्य जो जातियाँ हैं, चाहे उसमें पासी हो, कोरी हो, धोबी हो या सोनकर और वाल्मीकि, ये आम बड़ी जातियाँ हैं दलितों में। हालाँकि कुल मिलाकर के उत्तर प्रदेश में छियासठ दलित जातियाँ हैं। तो इन जातियों में बिखराव आया क्योंकि उनको भागीदारी नहीं मिली, उनको प्रतिनिधित्व नहीं मिला। हाँ, ये जरूर है कि रिजर्वेशन में लाभ उनको हुआ, जो दलितों के हित की जो नीतियाँ थी उसमें उनको भागीदारी मिली, लेकिन जो मलाईदार पद थे या पुरस्कार है, पद और प्रतिष्ठा है, उसमें जरूर भागीदारी उनको नहीं मिली। और यही वजह है कि ये दलित जातियाँ छिटकी वहाँ से। तो पहले तो वो 2012 में समाजवादी पार्टी के साथ गई और अखिलेश यादव को एक बड़ा बहुमत मिला, लेकिन अखिलेश
जी, मैं इसी सवाल पे आ रहा था, मैं आपको रोकना चाहूँगा। पे आ रहा था कि दलित वोटों पर बसपा की काफी समय से, बरसों से दावेदारी रही है, लेकिन रिजर्व सीट हमेशा बसपा के साथ नहीं रही। 2007 में हमने देखा कि बसपा के पास रिजर्व सीटें आई, जो यूपी में पहले 89 सीट थी रिजर्व, फिर 84 हुई, फिर 86 हैं इस बार। तो 2007 में ये बसपा के पाले में गई पैंसठ परसेंट से ऊपर। फिर 2012 में ये अखिलेश यानी समाजवादी पार्टी के साथ गई और 2017 में हमने देखा कि ये भारतीय जनता पार्टी के साथ गई। तो रिजर्व सीटों पर कैसे समीकरण बदल जाता है, इसे कैसे देखते हैं आप?
देखिए, उसके पहले मैं एक एक बात और कह लूँ कि इधर जब मैं ये कह रहा हूँ कि पिछले तीन दशक के बाद दलित एजेंडा गायब हो गया है, और ये उस वक्त हो रहा है जब दलित उत्पीड़न की घटनाएँ डेढ़ सौ फीसदी बढ़ी हैं। हाथरस से लेकर के और आगरा और आपके प्रयागराज, वहाँ से होते हुए आजमगढ़ तक की जो घटनाएँ हैं, या महोबा में एक दूल्हे को घोड़े से उतार दिया जाता है, वो घटनाएँ हैं। तो दलित उत्पीड़न और अपमान की जो घटनाओं के बावजूद मायावती की जो खामोशी है या उनका संघर्ष नहीं करना है, अखिलेश यादव का छिपना है, वो भी ट्वीट नहीं कर पाते हैं या जाते तो कतई नहीं है, जबकि वो चाहे गुप्ता हो, यादव हो या ब्राह्मण हो, इनकी अगर हत्या होती है तो उनके घर भी पहुँचते हैं, आर्थिक रूप से सहयोग भी करते हैं। लेकिन दलितों के साथ जो इस समय हो रहा है उसमें कोई भी राजनीतिक दल, हाँ ये जरूर है कि प्रियंका गांधी ने इधर एक बड़ी पहल की है, वो हाथरस भी जाती हैं, आगरा भी गई, प्रयागराज भी गई, लेकिन जि, जिसे ये माना जाता है जिस पार्टी को कि वो दलितों की राजनीति करती है, वो मायावती खामोश है। और अखिलेश यादव की तरफ जो शिफ्ट हुआ था लोगों का विश्वास, वो भी अब दरक रहा है, क्योंकि अखिलेश यादव ने उस तरह का कोई विश्वास नहीं दिखाया है, जबकि उनके रिजीम में चाहे प्रमोशन में आरक्षण हो, ठेकेदारी में आरक्षण हो, वो दोनों डाइल्यूट कर दिए गए। इसके अलावा राज्यसभा में एक व्यक्ति के अलावा उन्होंने किसी दूसरे को अभी तक नहीं भेजा। एमएलसी में भी मुझे नहीं लगता कि कोई दलित उनके पास चेहरा है। तो ये स्थितियाँ इस समय बनी हुई है दलित राजनीति की। अब जो आपका सवाल है कि इन जो खास करके SC/ST सीटें हैं उन पर शिफ्ट कैसे होता है, दरअसल ये एक दुर्भाग्य है मुझे लगता है कि इस पूरी राजनीति का कि ये जो आरक्षण प्राप्त हुआ, आपको याद होगा कि पूना पैक्ट के बाद, हालाँकि बाबा साहब अंबेडकर तो नहीं चाहते थे, वो पृथक निर्वाचन चाहते थे, लेकिन गांधी जी के उस उपवास के बाद वो रिजर्वेशन हुआ। जो डर था बाबा साहब का कि जब इस तरह का रिजर्वेशन होगा और उसमें जो लोग चुने जाएँगे वो अपने समाज का हित का ध्यान नहीं रखेंगे, बल्कि जिनसे वोट हासिल करना है वो उनकी तरफदारी करेंगे या उन उनमें ही एक भरोसा बनाए रखेंगे। और यही हम लोग देख रहे हैं कि वो हो रहा है। जो आरक्षित सीटें हैं उन आरक्षित सीटों पर जो चुनाव लड़ने वाले हैं वो अगड़ी जातियों या पिछड़ी जातियों पर ज्यादा ध्यान केंद्रित करते हैं, और खास करके चूँकि अगड़ी जातियाँ प्रभावित करने वाली मानी जाती हैं, तो जिन्होंने भी अगड़ी जातियों को अपने साथ जोड़ लिया वो चुनाव जीतता है। अब भारतीय जनता पार्टी को माना जाता है कि वो अगड़ी जातियों की जनाधार वाली पार्टी है, तो ऑब्वियस है कि उसे बड़ा बड़ी सफलता मिली 2017 के चुनाव में। तो इसलिए अगड़ी जातियों पर ज्यादा ध्यान केंद्रित होता है, जो उनको अपने साथ जोड़ने में कामयाब होता है वो रिजर्व सीटें उधर चली जाती हैं। मायावती के समय पर थोड़ा सा हुआ था, जो अन्य ओबीसी है, अति पिछड़ा तबका है, उसको उन्होंने जोड़ने की कोशिश की थी और उस समय उनको इकसठ सीटें मिली थी। अखिलेश यादव ने जब किया 2012 में तो अट्ठावन सीटें उनको मिली थी, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने अपनी जो सोशल इंजीनियरिंग है उसके जरिए एक बड़ी सफलता हासिल की और सत्रह सत्तर सीटें उन्होंने जीती थी। तो ये जो इन सीटों का जो तालमेल है, इन सीटों का जो समीकरण है, वो ज्यादातर अगड़ी जातियों के हाथ में होता है और वो जिसका समर्थन करती हैं वही प्रत्याशी विजयी होता है।
जी, तो यही एक वजह है कि इस भले ही यूपी की पूरी राजनीति में दलितों की भूमिका या उनकी पार्टी की दावेदारी किसी के साथ हो, लेकिन इन सीटों पर ये शिफ्ट हो जाता है, कभी बीएसपी के साथ, कभी एसपी के साथ, और भारतीय जनता पार्टी के साथ भी जिन जिस पर यह आरोप हमेशा लगता रहा है कि वगड़ी जाति का प्रतिनिधित्व करती है, उनकी राजनीति करती है, उत्पीड़न में, दलितों के उत्पीड़न में उन्हीं जातियों का सबसे ज़्यादा रोल रहता है, उनके साथ भी दलित वोट प्लस होकर चला जाता है और उस सीटों की राजनीति पर वो कामयाब हो जाते हैं। यही मेरा इस तीसरा सवाल भी यही था कि वाकई में जो आप कह रहे हैं कि ये SC/ST सीट है, वो समाज की राजनीति में काम आती हैं या सिर्फ वो अपनी पार्टी के नुमाइंदे बनकर रह जाते हैं?
देखिए, ये मुखौटे हैं और बाबा साहब के उस पूना पैक्ट की मैं बात करूँ तो गांधी जी ने ये भी आश्वासन दिया था, क्योंकि पूना पैक्ट पर उन्होंने साइन नहीं किया था, जो तमाम अगड़ी जाति के नेता थे उनसे उन्होंने सिग्नेचर करवाया था और उन्होंने उस समय ये कहा था उन अगड़ी जातियों के नेताओं से कि आप लोग सुधर जाइए, माने आपको हृदय परिवर्तन करना होगा और ये जो दलित जातियाँ हैं उन, उनके साथ आपको मिलकर के रहना होगा, माने समता आपको दिखानी होगी, समता साबित करनी होगी। मैं गांधी जी के नियत पर तो सवाल नहीं उठाता, लेकिन उन्होंने जो वादा किया था कि साहब अगर ऐसा नहीं होता है तो अगले साल हम सत्याग्रह करेंगे इन सवर्ण जातियों के खिलाफ, जो उन्होंने नहीं किया। साथ ही साथ बाबा साहब की जो चिंता थी वो मुझे लगता है कि आगे चल करके वो फलीभूत होती है, जिसमें दिखाई पड़ता है कि साहब जो कांशीराम के शब्दों में ये जो नुमाइंदे हैं वो चमचे साबित हुए, ये अपनी पार्टी के प्रति इनका उत्तरदायित्व रहा, जो अगला समाज है उसके प्रति उत्तरदायित्व रहा, और इन्होंने अपने समाज के, के साथ मुझे लगता है कि नाइंसाफी की, वादा खिलाफी की, अविश्वास किया। तो आज के हालात में जो भी निर्देश मिलता है, मैं कांग्रेस में उतना नहीं था, लेकिन या वो अपने इशू पर खड़े भी होते थे कई दफा, लेकिन अब के हालात ये है कि हाथरस की घटना जब होती है, जहाँ एक लड़की का बलात्कार होता है, बलात्कार के बाद उसकी हत्या, एक मौत हो जाती है, बावजूद इसके जो दलित नेता थे, सांसद थे, वो अपराधियों के पक्ष में खड़े हुए थे, सोशल मीडिया पर बराबर लिख रहे थे, और उसमें से चाहे वो भारतीय जनता पार्टी के आपके ब्रजलाल रहे हो या रमापति शास्त्री रहे हो या हाथरस के ही राजवीर दिलेर, और राजवीर दिलेर की तो ये हालत है, मैं आपको बताऊँ कि वो जहाँ भी जाते हैं, वो वाल्मीकि समाज से हैं, वो समाज में जब भी जाते हैं तो वो अपने साथ डिस्पोजल लेकर के जाते हैं, अपने साथ कप लेकर के जाते हैं, वो नीचे बैठते हैं। ये हालत हो गई है उस नुमाइंदे की जो संसद में अपने समाज की आवाज बुलंद करने का दावा करता है। तो ये दरअसल मुखौटे हैं, ये चमचे हैं कांशीराम जी के शब्दों में, और इन्होंने अपने समाज के साथ अन्याय किया। ठीक उसी तरह से आप समाजवादी पार्टी के समय को याद कीजिए, जब प्रमोशन में आरक्षण के बिल को फाड़ा गया तो उसमें कौन लोग थे? यही दलित थे, जिसमें एक घनश्याम अनुरागी और एक और सज्जन थे, एक कोरी जाति के थे और एक धोबी जाति के थे। इन्हीं लोगों ने अपने समाज के साथ अन्याय किया, अपने समाज के साथ धोखा किया। तो दरअसल ये आ, समाज का प्रतिनिधित्व नहीं करते, उनकी आवाज ये बुलंद नहीं करते, उनके साथ न्याय नहीं करते, बल्कि अगली जातियों और अपनी पार्टी का केवल ख्याल रखते हैं और उनके इशारे पर ही नाचते हैं। और इसलिए मैं कह रहा हूं इस समय कि आज अगर दलित एजेंडा भी राजनीति से गायब हो रहा है तो धीरे-धीरे हालात बद से बदतर हो जाएंगे, क्योंकि जो प्रधानमंत्री जी हैं उनके कर्मयोग नाम की जो पुस्तक है, आप याद कीजिएगा, जिसमें उन्होंने वाल्मीकि समाज के लिए जो लिखा था कि जो मैला उठाने का काम है साहब, उसमें आध्यात्मिक सुख मिलता है, और वह और वही प्रधानमंत्री जी आ, उन अछूत जो है, जो स्वीपर है, उनके पैर धोते हैं, वो नौटंकी करते हैं, लेकिन वो ऊना के ऊना के जो उत्पीड़ित हैं उन उनके न्याय के लिए कोई सवाल नहीं उठाते।
जी जी बेशक। आध्यात्मिक सुख मिलता है। जी जी।
वही गुजरात है जहां से प्रधानमंत्री आते हैं, सोलह सौ गांव हैं आज भी जहां पर अछूत प्रथा जारी है, जहां मंदिरों में नहीं जाने दिया जाता है। पिछले कुछ दिनों पहले ये घटना आपको याद होगी जिसमें एक एक व्यक्ति को मारा गया है मंदिर में प्रवेश के कारण। SC/ST एक्ट के लिए अलग से वहां आज भी कोई अदालत नहीं गठित की गई है, जबकि एससी एस में एक्ट में ये प्रावधान है। आपको ये भी याद होगा कि 2018 में SC/ST एक्ट को डाइल्यूट करने की भी कोशिश की थी मोदी सरकार ने, लेकिन उसके बाद जो दलित नौजवान थे वो सड़क पर आते हैं बिना किसी मायावती के सहयोग के। वो स्वतः स्फूर्त आंदोलन था और उसमें 18 नौजवान मारे गए। उसके बाद SC/ST एक्ट बहाल हुआ है।
जी, मैं इसी परिप्रेक्ष्य में आपसे बस आखिरी सवाल ये पूछना चाहूँगा, छोटा सा जवाब उसका चाहूँगा कि अभी आपने कहा कि जैसे तीन दशक में पहली बार ये है कि दलित एजेंडा नहीं है चुनाव में, और ये ना होना ये बड़ी खराब बात है, कोई अच्छी बात नहीं है। ये एजेंडा कैसे हो, कैसे हर पार्टी की चिंताओं में और उनकी मुख्य घोषणाओं में शामिल हो, इसके लिए क्या कुछ हो, हो रहा है या हो सकता है, क्या आप देख रहे हैं?
देखिए, मुझे लगता है कि अब तो इस चुनाव का इंतजार है और दलितों के खिलाफ जो हुआ है इस बीच में उत्पीड़न के साथ साथ चाहे रिजर्वेशन को डाइल्यूट करने की कोशिश हो रही हो, वो आप लेटरल एंट्री के द्वारा जो हो रहा है वो भी देख रहे हैं, ठेकेदारी की जो प्रथा है वो हो रहा है, कॉन्ट्रैक्ट बेस पर नौकरियां सृजित की जा रही हैं वो देख रहे हैं, लगातार जो आरक्षण पर हमला हो रहा है और शिक्षण संस्थाओं में वहां से बेदखल किया जा रहा है दलित और पिछड़ों को, दोनों को। तो अब जो जो अम्बेडकराइट नौजवान है या जो लोग एक्टिविस्ट हैं वो इस बात पर विचार कर रहे हैं कि इस बार तो इस सरकार को हमें बेदखल करना है, इस पार्टी को हराना है, और उसके बाद एक नए मूवमेंट के साथ उत्तर प्रदेश में दाखिल होंगे, जहां हम दबाव बनाएंगे, सरकार चाहे अखिलेश यादव की आए या किसी और की भी आए, लेकिन उस पर दबाव बनाने का काम करेंगे और अपने एजेंडे को लागू करने की कोशिश करेंगे।
जी बहुत जी बहुत बहुत शुक्रिया चंदन जी। जैसे अभी राजनीति बहुत तेज होनी है, अभी तो वाराणसी में मजदूरों पर फूल बरसाए गए हैं, साथ में खाना खाया गया है। आपने जिक्र किया कि कुंभ में, प्रयागराज कुंभ में पांव धोए गए सफाई कर्मियों के। अभी तो और कुछ, अभी तो घर घर जाया जाएगा, गांव में रहा जाएगा, रात को सोया जाएगा, ये सब चलेगी अभी राजनीति। तो देखना यह है, आपसे बातचीत होती रहेगी। बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
तो दोस्तों, आपने देखा कि यूपी का गणित आसान नहीं है। खैर, इस पर लगातार हमारी नज़र रहेगी। तब तक के लिए शुक्रिया। इस दौरान आप हमारी साइट पर विजिट कीजिए, यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिए और हमारी पत्रकारिता को समर्थन दीजिए। एक बार फिर धन्यवाद।